स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए, जिन बच्चों ने mp board में रिटोटन का फॉर्म भर रखा है वो काफ़ी दिनों से वेट कर रहे हैं कि रिटोटन का जो रिजल्ट है वो कब तक आ जाएगा, हमारे नंबर बढ़ेंगे या फिर नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि अब तो 15 दिन से ऊपर हो गए हैं, बट अभी भी अगर हम स्टेटस चेक करते हैं तो अंडर प्रोसेस शो हो रहा है। तो यहाँ पर क्या हमारे पैसे वेस्ट हो गए हैं, इसका रिजल्ट आएगा भी या फिर नहीं आएगा। तो उसी से जुड़ी कुछ अपडेट सामने आई थी एंड आप ये जानकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाओगे कि इस बार कितने सारे बच्चों ने mp board में रिटोटन का फॉर्म भर रखा है, यानी कि mp board में ही कहीं ना कहीं डिफेक्ट था। इस बार mp board की तरफ से बच्चों का जो रिजल्ट है वो ठीक तरीके से नहीं बनाया गया है। तो सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताता हूँ, नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर से ऑन करके रखिएगा, सारी mp board की अपडेट्स आप तक टाइम पर पहुँच जाएंगी। अब देखिए, जब तक रिटोटन का रिजल्ट नहीं आता है, जब तक हमारे काफ़ी सारे काम रुके हुए हैं। जिन बच्चों ने अभी 10th पास की है उनको आगे कहीं ना कहीं 11th में एडमिशन करवाना है, जिन बच्चों ने 12th पास की है उनको आगे कॉलेज में एडमिशन करवाना है। वो ये सोच रहे हैं कि रिटोटन में हमारे नंबर बढ़ जाएंगे या फिर जो बच्चे फेल हो गए थे वो अगर पास हो जाते हैं तो आगे उनको सप्लीमेंट्री एग्जाम वगैरह नहीं देने पड़ेंगे। तो इसका जो रिजल्ट है वो तो आया नहीं है, पर कुछ अपडेट सामने आई थी जो कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको डिजिट्स बताई जा रही हैं कि इस बार कितने बच्चों ने रिटोटन का फॉर्म भर रखा है। अगर आप 12th के फिगर्स देखें तो इस बार 48,000 बच्चों ने mp board में रिटोटन के फॉर्म भर रखे हैं, जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ा नंबर है। आप खुद भी सोच सकते हैं कि 50,000 के आसपास बच्चों ने mp board में अगर रिटोटन के फॉर्म भरे हैं तो कुछ ना कुछ रिजल्ट में तो गड़बड़ हुई है, जो कि mp board की तरफ से ही हुई है, जो कि mp board कभी मानेगा नहीं। तो देखते हैं कि आगे क्या होता है। अगर आप 10th के फिगर्स देखें तो अराउंड 14-15,000 के आसपास बच्चों ने रिटोटन के फॉर्म भर रखे हैं। न्यूज़पेपर में तो आपको कम ही दिखाया जाता है, जिससे कि mp board की जो इमेज है वो ख़राब होगी अगर ज़्यादा फिगर्स दिखा देंगे तो। तो जितने दिखाए आप उनसे ज़्यादा ही मानिए। एंड यहाँ पर आपको रिजल्ट की कोई एग्जैक्ट डेट तो नहीं बताई जा रही है, पर आपको यहाँ पर इतना ज़रूर से बताया जा रहा है कि जिस अकॉर्डिंग बच्चों ने फॉर्म भरे थे, यानी कि जिस डेट में भरे थे उसी के अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट आएगा। अब जैसे मानिए कि आपने 2 तारीख का फॉर्म भरा था तो आपका जो रिजल्ट है वो हो सकता है कि 20 तारीख तक आ जाए, एंड अगर आपने 5 को भरा था तो हो सकता है कि आपका जो रिजल्ट है वो 20 के बाद आए। एग्जैक्ट डेट अभी तक कुछ भी नहीं बताई गई है, बट यहाँ पर कुछ वेबसाइट्स हैं जो कि आपका एग्जैक्ट डेट बता रही हैं, 16 जून का दावा कर रही हैं कि 16 जून को आपका रिटोटन का जो रिजल्ट है वो अनाउंस हो सकता है। तो देखते हैं कि क्या होता है। आज ही 16 जून है, आप स्टेटस चेक करते रहिएगा। अगर आपका रिजल्ट अनाउंस हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि ये कोई ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है mp board की जो कि आपको 16 जून बता रही है। ये हो सकता है कि एक्सपेक्टेड डेट हो या फिर किसी सोर्स से आई हो, तो हो सकता है कि आपका जो रिजल्ट है वो आ भी जाए और ना भी आए। वो सब मैं आपको आगे बताता रहूँगा, कनेक्टेड रहिएगा। कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।